यह वीडियो स्वयविन के बीज उपचार के बारे में है जुन 2024 का महिना है और मानसुन ने भारत में एंट्री ले ली है और अब समय आ गया है स्वयविन के बुगाई का तो किसान सात्यों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल क्रशियन नेचर में बीज आपके पा जांच लीजिए इसके करण बीज की दर कितनी रखनी है आपको पता रहेगा अब बात करते हैं स्वयविन के बीज उपचार की तो बीज उपचार करने के फाइदे आप सभी को पता है बीज के अंकुरन छमता बढ़ती है बीज जो 20 गंटे पहले अंकुरित होता है एक तर फफुनासी और कितनासी बीज उपचारक दवाओ के बारे में बात करेंगे जो सामने तर सभी किसान भाई उपयोग करते हैं इन में से कुछ प्रड़क्ट नए सामील हुए हैं और कुछ प्रड़क्ट पिछले वर्स बहुत ही प्रचलित रहे हैं जो कि बीज की एफायर त इसमें आपको फंगिसाइड और इंसेक्टिसाइड मिक्स कॉंबिनेशन में मिलता है इससे आपको अलग से कीटनाशक लेने की कोई आउशकता नहीं है उपयोग की मातरा की बात करें तो 100 ml वाइबरेंस इंट्रेगल से 100 किलो बीज यानि एक कुंटल बीज को उपचारित क कर सकते हैं जिसकी कीमेत आपको 6500 से 700 प्रती 100 ml पड़ेगी यह 30 ml 100 ml पेकिंग में अवेलेबल है उपयोग की विदिया आपको पता ही है 100 ml दवाई के साथ आउशकता है उसर 500-600 ml पानी लेना है और उसमें अच्छे से मिलाकर हाथ में गलफ्स पहन कर बीज को उपचारित कर ना है बीज उपचार के लिए दूसरा नया प्रोड़क्ट है वेस्ट का एग्रोलाइफ का वार्डन और UPL कंपनी का इलेक्ट्रॉन दोनों नए प्रोड़क्ट हैं दोनों में कंपनी और ब्रांड नाम के अलावा कोई अंतर नहीं है दोनों में सेम टेक्निकल है एजक्स इनमें फफुन नासक के साथ साथ कीटनाशक मोजूद है इसलिए इसमें भी अलग से कीटनाशक लेने के आवशक्ता नहीं है वेस्ट एग्रोलाइफ के वार्डन और UPL के इलेक्ट्रोन में सेम टेक्निकल है प्रतिशत की मात्रा भी बराबर है फिर भी दोनों कंपनियां उप्योक की मात्रा अलग-अलग बता रही है लेकिन हम रेगुलर डोज की बात करें तो इनमें 200 से 200 एमेल प्रतिकुंटल के दर से लेना है और 400 एमेल पानी लेकर बीज उप्चार करना है वार्डन और इलेक्ट्रान दोनों का प्रतिकुंटल खर्च 500 के आसपास आएगा इन दोनों का एक लिटर का पेक 2000 रुपे के आसपास पड़ेगा दोनों ही प्रोड़क्ट आपको छोटे पेक में अवेलेबल हो जाएंगे अब बात करते हैं तिसरे प्रोड़क्ट की जो की बायर का एवर गोल यह बितेवर्स का भी प्रचलीत रहा है खरीब की पसल हो या फपुन नसीततो है इसलिए इसमें आपको अलग से कीटनाशी बीज उप्चारक लेना पड़ेगा एवर गोल का रेगुलर डोज 100 किलो बीज में 80-100 ml एवर गोल को आउशिक तनुसार 500-600 ml पानी मिला कर उप्चारित करना है एवर गोल आपको छोटा बड़े सभी पेक में मिल जाएगा इसका एक लीटर का पेक 6500 के आसपास आएगा एक कुंटल बीज के लिए एवर गोल का खर्च 600 रुपे के आसपास अगला बीज उप्चारक है जिससे आप सभी परीचित है वो है BASF का जहलोरा इसमें दो टेक्निकल है थायोफिनाइट मिथाइल और पाइरोकलेस्टरोबिन उप्योग की मातरा 200 ml प्रतिकुंटल, 80 ml, 100 ml, 400 ml सभी पेक में अविलेबल है 100 kg बीच के लिए 200 ml जहलोरा को 400 ml पानी में मिलाकर अच्छे से बीज उप्चार करना है इसका 400 ml का पेक 1250 से 1350 के बीच आएगा जहलोरा का एक कुंटल बीच के लिए 600 रुपे के आसपास का खर्च है एक बात का विशेज ध्यान रखिए बीज उप्चार एफायर पदिती स यानि क्रमबत तरीके से करें सबसे पहले एफ यानि फंगिसाइड से बीच उप्चार करें उसे च्छाओं में सुखने दे फिर आई यानि इनसेक्टिसाइड से बीच उप्चार करें अगर आप राइजोबियम कल्चर से बीच उप्चार करते हैं तो उसे अंत में उप्य किजिएगा धन्यवाद